हेलो एंड वेलकम बैक. तो आज के वीडियो में हम आपको एक अलग ही जानकारी देंगे कि नारियल तेल में एक चीज मिलाकर लगाए चेहरे के दाग धब्बे दूर। ये पैक सभी स्किन वालों के लिए है। जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। हर किसी की स्किन अलग टाइप की होती है और हर किसी की स्क्रीन पर हर चीज़ सूट भी नहीं करती हैं। हो सकता है आपने अपनी झाइयों को ठीक करने के लिए बहुत सारे घरेलू नुस्खे अपने चेहरे पर लगाकर देखे हैं, लेकिन आपको आराम नहीं हुआ। लेकिन ये वाली रेमेडी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। बहुत से लोग एक से दो महीने के अंदर अपनी झाइयों को ठीक होते हुए देखा है। हो सकता है ये रेमेडी आपके चेहरे पर भी सूट कर जाए। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि आजकल की जो हमारी बिजी लाइफस्टाइल है, आजकल की जो हमारी भागदौड़ वाली ज़िंदगी है, इतनी ज़्यादा बिजी लाइफस्टाइल हो गई है कि हम अपने लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं निकाल पाते। दूसरा यह है कि आजकल का जो एक खान पान है, ये भी ठीक नहीं है, क्योंकि हर चीज़ में मिलावट आ रही है और इसकी वजह से हमें बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि स्क्रीन पर हमारी प्रॉब्लम होती रहती है, जैसे कि चेहरे पर झाइयों का होना, एक्ने का होना, पिंपल्स का होना, हर दिन चेहरे पर दाने निकलना, चेहरे पर बिल्कुल भी चमक नहीं रहना, चेहरे पर बहुत ज़्यादा रूखापन आ जाना। तो इस सारी ही समस्याओं को दूर करने के लिए आज मैं आप सभी के साथ एक ऐसा पैक शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाना है और दोनों बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। आपको बहुत ही आसान तरीके से ये दोनों चीज़ मार्केट में मिल जाएंगे और हो सके तो यह आपके घर में अवेलेबल हो। दोनों ही होममेड फेस सीरम आपको तैयार करना है। जब आप सुबह नहाते हो उसके बाद आपको अपने चेहरे पर लगाना है। जब आप नाइट में सोने के लिए जाते हो तो उस समय पर अपने पूरे चेहरे को साफ करके तब आपको ये वाला फेस सीरम अपने चेहरे पर लगाकर हल्के हल्के हाथों से मसाज करते हुए आपको सो जाना है। कुछ दिन में आप देखोगे जो आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा झाया थी वह धीरे धीरे करके लाइट होने लगी। ये जो फेस सीरम है सभी के लिए है। आप मेल हो फीमेल हो, हर कोई ये वाला होममेड फेस सीरम अपने चेहरे पर लगा सकता है। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए आपको बताती हूँ आपको किस तरीके से तैयार करके और अपने चेहरे पर लगाना है। आज की रेमेडी बनाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी मुलेठी की। मुलेठी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हो। मुलेठी पाउडर आप ले सकते हैं। उसके बाद आपको इसमें डालना है गुलाब जल। पूरी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है, लेकिन 10 दिन धूप में आपको उसे रोजाना धूप में रखना है, क्योंकि धूप में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो खराब हो जाएगा। क्योंकि आप इसे थोड़ा सा ज़्यादा बनाएंगे तो कई दिनों तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। और 10 से 15 दिन धूप में रखने के बाद देखोगे इसका जो कलर था गुलाब जल का वह पूरी तरीके से चेंज हो जाएगा। जो मुलेठी थी उसका पूरा इफेक्ट इसके अंदर आ जाएगा। अब आपको कोई भी एक कांच का जार लेना है। लेने के बाद जो आपने मुलेठी डाली थी वह भी आपको लेनी है।
साथ में जो गुलाब जल था, ये पूरे को लेकर आपको उसके अंदर स्टोर कर देना है, जिसमें भी आप इसे स्टोर करना चाहते हो। आपको बार बार बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी स्किन को कोई तेल सूट करता है, जैसे कि vitamin E almond oil, coconut oil, इनमें से कोई भी तेल लेकर दो से तीन चम्मच लेकर आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो और अच्छे से आप इसे मिला दीजिए। मिलाने के बाद फिर आप इसे हर दस दिन में धूप में रखिए, लेकिन शुरुआत में आपको इसे दस से पंद्रह दिन के लिए धूप में रखना है। उसके बाद आप उसे अपने चेहरे के लिए यूज़ करना है, ठीक है। और हर दस दिन में फिर से धूप लगाते रहेंगे तो आपकी जो रेमेडी है वह अच्छी बनी रहेगी। यह इतनी ज़्यादा असरदार है कि आपके चेहरे पर एक जादू की तरह काम करेगी। जितने लोगों ने इसे आजमाया है, अपने चेहरे पर लगाया है, उनकी जो झाया है काफ़ी ज़्यादा लाइट हो गई है। जैसे कि दो से तीन महीने उन्होंने कंटिन्यू अपने चेहरे पर लगाया था, दो टाइम के लिए, सुबह नहाने के बाद और नाइट में सोने से पहले। वह कह रहे हैं कि मुझे कम से कम 22 से 30 प्रतिशत अपने चेहरे पर आराम देखने को मिला है। दो से तीन महीने रेगुलर यूज़ करते हो तो उसका रिजल्ट आपको जल्दी देखने को मिलता है। अब मैं आपको बताती हूँ उसे लगाने का तरीका। जब आप सुबह नहा कर आते हो ना, नहाने के बाद आपकी जो स्किन है उसे आपको उसे पूरी तरीके से ड्राई नहीं करना है, मतलब सुखाना नहीं है, हल्का सा उसमें गीला रहना चाहिए। तो उसके बाद आपको इस पैक को लेना है जो आपने तैयार किया है, जो सीरम आपने तैयार किया है, उसे लेकर आप अपने पूरे चेहरे पर लगाइए और हल्के हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में अपने चेहरे की मसाज कीजिए, ठीक है ना। आपको इस तरीके से मसाज करनी है, एकदम हल्के हल्के हाथों से आपको करना है। जब आप नाइट में सोने जाओगे उससे पहले आपको अपने चेहरे का पूरा मेकअप साफ करना है, अच्छे फेस वॉश से आपको साफ करना है और लास्ट में आपको यही फेस सीरम लेकर अपने पूरे चेहरे की मसाज करनी है। मसाज करने के बाद आपको सोना है, ठीक है ना। और इसके अलावा आप कोई भी रेमेडी अपने चेहरे पर यूज़ नहीं करोगे। जो मुलेठी होती है, अगर आप इसका फेस मास्क अपने चेहरे पर रोजाना लगाते हो तो आप देखोगे निखार आने लगेगा, आपको झुर्रियों से छुटकारा मिलेगा, फाइन लाइन से छुटकारा मिलेगा। जो आपके रोम छिद्र थी काफ़ी ज़्यादा ओपन पॉज, तो आप उन्हें देखोगे कि वह खत्म होने लगेंगे और आपका जो बुढ़ापा आता है ना, उसमें आपको थोड़ी सी देरी नजर आएगी। तो आज की वीडियो में मैंने आप सभी के साथ होममेड फेस सीरम शेयर किया है, इसे आप ज़रूर बनाना, फ्रिज में रख दीजिए। लेकिन अभी मौसम काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप चाहो तो इसे रूम टेम्परेचर पर भी रख सकते हो, ठीक है। और जैसे मैंने आपको बताया है उसी तरीके से आप इसे लगाना शुरू करिए, आपको जल्दी से इसका असर देखने को मिलेगा। तो देखिए इसके साथ में ये तो मैंने आपको बताया है कि आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर किस तरीके से करनी है। अगर आप इसके साथ में अच्छी डाइट लेते हो, हेल्दी डाइट लेते हो, तो इसका इफेक्ट दुगना हो जाएगा और जल्दी से अपना असर करेगा और आपकी चेहरे की मजबूत कर देगा। फ्रूट्स ज़्यादा लेने हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स ज़्यादा लेनी है, पानी आपको भरपूर मात्रा में पीना है, प्रॉपर आपको नींद लेनी है और टाइम टू टाइम अपनी स्क्रीन की केयर करनी है। खासकर आपको अपनी स्क्रीन की केयर बहुत ही अच्छे से करनी चाहिए, क्योंकि पूरे दिन की जो डस्ट वगैरह धूल मिट्टी हमारे चेहरे पर रहती है ना, उसको अच्छे से क्लीन करके सोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको नाइट में अच्छे से अपना स्किन केयर करना है। जो भी मैंने आपको बताया है उन सारी टिप्स को आपको फॉलो करना है। आपके चेहरे की लाइट होने लगेंगे और आपके चेहरे पर भी बहुत ही अच्छा निखर आने लगेगा। तो आज की मेरी वीडियो आप सभी को कैसी लगी मुझे बताना, कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.